आपको इसका ये पका हुआ फल है, देख पा रहे हैं, ये पका हुआ फल है और ये इसके अंदर इस तरीके का होता है, अंजीर की तरह, अंजीर की तरह है बिल्कुल, ये देख लीजिए, तो अंजीर की तरह है इसके दाने। और आप इसको पका हुआ, कच्चा नहीं खाना है, कोई भी कच्चा भाई बहन ना खाए, ये पकने के बाद जो है इसको खाया जाता है और इस तरीके से खाएंगे आपका पेट बिल्कुल तंदुरुस्त रहेगा, पेट के अंदर कोई कमी नहीं होगी। नमस्कार भाई बहन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी जिंदगी में। तो पहला सुख निरोगी का है। तो आज आइए देखिए मेरे हाथ में कितना सुंदर पौधा है और देख लीजिए, आपका जाना पहचाना पौधा होगा, आप पहचानते होंगे, पर इसके गुण और इसके फायदे क्या हैं शायद नहीं जानते होंगे। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें, मैं आपको इसका पूरा बताऊंगा। अगर आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी है, किसी भी प्रकार से कैल्शियम की कमी है, तो आपके ये कैल्शियम को पूरा करने वाला पौधा है। और हड्डियां, क्योंकि अगर कैल्शियम की कमी है तो हड्डियां बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं, तो हड्डियों को मजबूत करेगा, कैल्शियम आपके शरीर की पूरी करेगा और आपका हड्डियों को मजबूत। और कटने फटने में कहीं चोट लग जाती है, किसी चीज़ की भी चोट लग जाती है, तो ये घाव भरने के लिए भी बहुत बढ़िया रामबाण औषधि है। अगर मधुमेह किसी भाई को है, बहन को है, तो ये मधुमेह के लिए भी बहुत बढ़िया रामबाण औषधि है। अगर किसी का नासूर हो जाता है, नासूर को घाव हो जाता है, तो आप जानते हैं कि नासूर का घाव जल्दी भरता नहीं है, तो नासूर के घाव के लिए भी इसका बहुत बढ़िया प्रयोग है। तो मैं आपको बताऊंगा आगे कि कैसे नासूर में इस्तेमाल करना है। अगर किसी के शरीर में बदबू आती है, पसीने में बदबू आती है, शरीर से आने का मतलब ये नहीं कि आपके शरीर से, मतलब पसीने में बदबू आने लग जाती है किसी किसी भाई बहन के, तो अगर पसीने में बदबू आती है तो इसके दस पंद्रह पत्ते आप जो है पानी में डाल लीजिए, उबाल लीजिए थोड़ा, और इसके बाद पानी में डब टब में डाल लीजिए। जैसा भी आपको स्नान करना है तो पूरे पानी को मिला करके स्नान करिए। तो दो चार छः दस दिन आप इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि पसीने से आपकी बदबू बिल्कुल आना ही बंद हो जाएगा बिल्कुल। तो और कैल्शियम के लिए बहुत बढ़िया ही इसका इलाज है। ऑक्सीजन देने वाला पौधा है, ये रात दिन ऑक्सीजन देते हैं। आप इनका संरक्षण करें, पौधे का नुकसान न करें। अगर आप एक पेड़ काटते हैं तो कम से कम दस पेड़ लगाने की कोशिश करें, तब जा कर के जो है आप, नहीं तो आज हम पेड़ काट देंगे, कल आने वाली हमारी जनरेशन क्या करेगी फिर। तो इसलिए पेड़ों को लगाइए, पेड़ों का नुकसान न करें, किसी जड़ी बूटी को भी नुकसान न करें। आप जाते हैं पत्तियां तोड़ते हैं, आप दो चार पत्तियां तो खेल खेल में तोड़ लेते हैं, पर आप ये समझते हैं कि दो चार पत्तियां तोड़ने का नुकसान क्या होता है। हो सकता है वो जड़ी बूटी का कोई पौधा हो और आप उसको अनजान में तोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से किसी भी पौधे का नुकसान न करें, किसी भी, क्योंकि अगर हरा भरा पेड़, अब ये बारह महीना पेड़ हरा भरा रहने वाला है, ये पाकर का पेड़ है, पिलखन भी कहते हैं, पकड़िया भी कहते हैं, मंगल डाय भी कहते हैं। और ये बारह महीना हरा भरा रहने वाला पौधा है, इसको खाया भी जाता है। आप इसके पक, पके हुए फल खा सकते हैं, कच्चे फल नहीं खाना है। तो इसका आपको मैं दवा के बारे में बता रहा हूँ। अगर पेट के अंदर किसी भी प्रकार की गर्मी है, पेट में गर्मी है, तो आप इसकी छाल ले लीजिए, छाल निकाल लीजिए और छाल निकालने के बाद आप पानी में भिगा दीजिए और सुबह खाली पेट, सुबह जगने के बाद आप खाली पेट इसका पानी पीजिए, देखिए कि आपके पेट के अंदर की पूर्णतः गर्मी जो है निकाल करके बाहर कर देगा। इस प्रकार से है। क्यों आपने सोचा होगा, या बुजुर्ग हमारे पूर्वज पहले सौ सौ साल, दो दो सौ साल जिंदा रहते थे। कैसे जिंदा रहते थे? कोई अंग्रेजी दवाइयां नहीं थी, इन्हीं सब चीजों का इस्तेमाल करते थे और अंग्रेजी दवाइयां नहीं इस्तेमाल करते थे। तो इनको दवाइयों को खा करके तंदुरुस्त भी रहते थे और हमसे ज्यादा कहीं बलवान भी रहते थे, हमसे ज्यादा बलवान रहते थे। तो इन्हीं दवाइयों के बलबूते रहते थे। कोई अंग्रेजी दवाइयां, अंग्रेजी दवाइयां तो अंग्रेजों ने आकर के कर दिया और हमारे पेड़ पौधों को नुकसान करना शुरू किया। तो इसलिए आप इसका पेड़ पौधों को लगाएं और ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधों की देख रेख करें। अगर छाला छाला पड़े हुए हैं आपके मुंह में तो आप इसकी दातून कर सकते हैं। दातून को तोड़ लीजिए, आपके दांत में कोई दिक्कत हो, दांत में पैरिया हो, दांत में दर्द हो, दांत आपके मजबूत ना हो, तो आप देखेंगे कि अगर इन सब चीजों का इस्तेमाल करोगे दांत में तो आपके मुंह की बदबू, मुंह में किसी भी प्रकार का संक्रमण है तो आपको नहीं रह जाएगा, मुंह का छाला भी खत्म हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका, हाँ ये है कि इसका पाउडर आप सुखा करके इसके छाल का पाउडर भी बना के रख सकते हैं, इसके दाने का भी पाउडर निकाल करके रख सकते हैं, सुखा करके पाउडर बना लीजिए, छाया में सुखाइए। फिर केवल पाँच ग्राम आपको खाना है, ज़्यादा नहीं खाना है कि ज़्यादा खाएं। आपको क्या करना है कि शाम को पाँच ग्राम पाउडर फुला दीजिए और सुबह उसको ताज़ा पी लीजिए। तो आप देखेंगे कि आपके पेट के अंदर का कोई मर्ज, आंखों में अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो आपको जो है आंखों की रोशनी को भी बढ़ाएगा। अगर आपके बाल काले नहीं हैं तो आपके बाल भी काले करेगा। तो इस प्रकार से इसके इस्तेमाल करिए और इसका संरक्षण करिए और ये पेड़ों को काटना बंद करिए। सबसे पहले बात है, अगर एक पेड़ काटे तो दस पेड़ लगाएं, तब एक पेड़ काटने की कोशिश करना, वरना ये सब बंद करिए। और ये आगे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें, जो कि हम जड़ी बूटी वीडियो ऐसी लाते रहते हैं तो सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेगा। सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।